नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, यदि शरीर का वजन बढ़े न, इस तन का वजन बढ़े न, तो आप व्यायाम करिए, कसरत करिए, योग करिए, वजन कम होगा। मन का बढ़े तो ध्यान करिए और धन का वजन बढ़े तो दान करिए। यही आपके जीवन को संतुलित करेगा। ओम नमो नारायण, ओम नमो। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 2024 आपके लिए kaisa rahega, इसका विस्तृत विवरण बारह के बारह राशियों का मैंने Gurumantra With Daati Maharaj, जो आपका अपना यूट्यूब का चैनल है, उस पे डाला है। लेकिन बहुत से मित्रों ने कहा, दाती महाराज बारह के बारह राशियों के लिए कुछ विशेष घटनाएं क्या 2024 में रहेगी, और वो घटनाएं हैं तो उसका उपाय क्या है। तो इस वीडियो में मैं आपको 2024 की महत्वपूर्ण छह घटनाओं के बारे में जानकारी दूंगा, बारह के बारह राशियों के लिए अलग अलग। अब वो छह घटनाएं क्या है, यदि अच्छी घटनाएं हैं तो उसमें और अधिक सफलता मिले तो उपाय क्या है, और यदि कोई परेशानी है तो उसका निवारण क्या है, ये महत्वपूर्ण रहेगा इस वीडियो का विषय। मित्रों साथियों, 2024 नक्षत्र गणनाओं से हिसाब से विशेष रूप से मंगलदेव और शनिदेव का विशेष प्रभाव रहेगा 2024 में। ये संपूर्ण विश्लेषण आपकी चंद्र राशि, आपकी नाम राशि पर आधारित है। मैंने लगन को ध्यान में रखा है, लेकिन राशि पर चंद्र राशि पर सटीक बैठता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। हाँ, ये जनरल बातें हैं, जनरल राशिफल है। आप जानना चाहते हैं कि 2024 में आपके लिए विशेष घटनाएं कौन कौन सी है और कब कब होगी, तो आप नीचे नंबर आ रहे, इन नंबरों पर संपर्क करके आप बात कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा भचक्र की दसवीं राशि। दसवीं राशि makar rashi है और makar rashi के राशि अधिपति देव शनिदेव कर्मफल दाता है। makar rashi वालों के लिए 2024 में महत्वपूर्ण छह घटनाओं की चर्चा करूंगा। बातें बहुत सारी बताऊंगा, लेकिन उसमें महत्वपूर्ण छह रहेगी, आप लोग देख लेना, क्योंकि मैं तो पूरे ग्रह को एनालाइज करूंगा कि ग्रह आपको क्या क्या देने वाला है। जो महत्वपूर्ण छह ग्रह makar rashi वालों के लिए होंगे 2024 में, उनकी सारी चर्चा मैं यहां करूंगा और कहीं कोई परेशानी तो उपाय भी बताऊंगा। राशि अधिपति makar rashi वालों के लिए शनिदेव, और मैं खाली आपसे यह कहना उतरती साढ़े साती है, आपके हाथ से बहुत पुण्य काम होंगे इस बार, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी। बस खाली makar rashi वालों अपना मनोबल मजबूत होगा, अपना मनोबल मजबूत रहे और परिवार की वजह से अपना आपको परेशानी में नहीं डाले। परिवार कुछ भी कहते हैं, इस कान सुनिए और इस कान निकाल दीजिए। मेरी जितनी समझ है और जितना मैं प्रभु की कृपा से नक्षत्र गणनाओं के आसपास रह पाया हूं, संकेत ये मिल रहा है, शत्रु आपको कोई परेशान नहीं कर सकता, लेकिन जिन्हें आप अपना कहते हैं उनकी वजह से कुछ लीगल मामले भी है, लेकिन आपको कोई ज्यादा परेशानी आने वाली नहीं, आप उसको निपट लेंगे। अब 2024 में जो पहली घटना है वो आपको राशि अधिपति शनिदेव दे रहे हैं। शनिदेव लगन के मालिक होकर अपनी मूल त्रिकोण राशि धन भाव में संचरण कर रहे हैं, क्योंकि लगन और धन भाव दोनों के मालिक शनिदेव है। शनिदेव बड़ी शुभ अवस्था में संचरण कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि साढ़े साती का तीसरा चरण, भयभीत होने की कतई जरूरत नहीं। उतरती साढ़े साती, धन भाव में शनिदेव का संचरण, धन मिलेगा और बेहतर परिणाम का संकेत भी है। शनिदेव व्यवसाय, नौकरी और कामकाज में मनो अनुकूल लाभदायक सफलता से भरे नए नए बदलावों का संकेत देंगे और रिश्तों में एक नई सुगंध रहेगी। युवा विद्यार्थियों के लिए कैरियर और एजुकेशन में अच्छी सफलता मिलेगी। नई कारोबारी संबंध लाभदायक नई जॉब के संकेत भी नजर आ रहे हैं। साथ साथ बैंक बैलेंस यानी आर्थिक धन स्रोतों में बढ़ोतरी होगी और ये साल भर उत्तम फल देंगे शनिदेव, क्योंकि 29 जून को जब शनिदेव वक्री होंगे तो शुभ फलों में वृद्धि होगी। हाँ, एक बहुत बड़ी बात है जो मैं बिना मतलब का एरोगेंट होना, छोटी सी बात को पकड़ के बैठ जाना, ये आपके लिए मुसीबत का कारण, इससे आपकी क्या हेल्थ खराब हो जाएगी। और यदि वास्तव में आप चाहते हो धन बरसता रहे आपके ऊपर, तो उदासीनता और आलस्य, धन आपको मिलता रहे तो मन कच्चा नहीं करना है, मतलब कि नहीं अब तो कुछ नहीं होगा, इस तरह की भाषा नहीं होगा, इतना होगा कि आप सोच नहीं सकते। आपकी सफलता का मूल मंत्र 2024 में है कि धन आ रहा है, काम हो रहा है, सोच को सकारात्मक रखने की बहुत जरूरी, बस इस बात का ध्यान रखना। अब ये सोच ठीक रहे तो क्या उपाय करें? शनिवार के दिन शनि मंदिर जरूर जाए और शनिदेव के श्री चरणों में सरसों का तेल अर्पित करें। पीपल के पेड़ के जड़ में हर शनिवार को संध्या काल में सरसों का तेल का दीपक जलाए। ओम प्राम प्रीम प्राम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहे। आपके आसपास कहीं भी शनि मंदिर जरूर जाए। और यदि आप दिल्ली एनसीआर में है तो अद्भुत तीर्थ क्षेत्र है मेरे दाता का श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी, छतरपुर जो मेट्रो स्टेशन है उससे लगभग 4 किलोमीटर आगे ये पावन तीर्थ है असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि। आपका स्वागत, खाली दर्शन कर लीजिएगा, शनिदेव की कृपा से आपके सारे रुके हुए काम बने। अब आपको दूसरी घटना का संकेत राहुदेव देव रहे। राहुदेव वर्ष भर मीन राशि तीसरे भाव में संचरण करेंगे और वैदिक विद्वानों का ये मत है, वैदिक ज्योतिष का ये मत है, ऋषि पाराशर जी का ये मत है, जितने भी वैदिक ज्योतिष के जानकार हैं उनका मत है कि 3 6 11 में राहुदेव पोबारा 25 है। अकस्मात कहीं न कहीं कहीं से कहीं से आपका रास्ता खोल देंगे।
साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, कार्यक्षमता मजबूत होगी, हर क्षेत्र में कहीं ना कहीं आपको लाभ मिलेगा, चाहे वो कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे परिवार हो, चाहे प्रॉपर्टी सेल परचेज हो, चाहे कंस्ट्रक्शन हो, चाहे लोहा का उद्योग हो, अद्भुत सफलता मिलेगी। चतुराई बढ़ेगी, चौकन्ना रहेंगे, चाहे नौकरी हो चाहे कारोबार में, आपकी पैनी दृष्टि चारों तरफ रहेगी और ये दृष्टि ही आपको सफलता दिलाएगी। पूरे साल कहीं ना कहीं यात्राओं से भी धन लाभ का संकेत है, रामदेव आपको दे रहे, लेकिन ये संकेत ये भी है कि आपको मेहनत और पुरुषार्थ और संघर्ष करना, थाली में परोस के नहीं देंगे वो। हाँ, व्यर्थ के भय भ्रम भ्रांतियों से दूर रहे, ऐसे लोगों से दूर रहे जो आपके कान को खराब कर रहे हैं, कुचुर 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 कान को भरते रहते हैं, फुसुर फुसुर करने वाले लोगों से दूर रहना है। जिंदा दिली के साथ मेहनत करना, परिश्रम करना, सफलता आपका दामन चूमे, क्योंकि उतरती साढ़े साती है भाई। अब आपको परेशानी नहीं आए तो रविवार दिन किसी विधवा स्त्री को भोजन और वस्त्रों का दान जरूर दें। जौ के आटे का गूंदिए, उसकी लोई बनाई, उसमें गुड़ रख दीजिए और गाय को खिला दीजिए। दुर्गा कवच का पाठ करना भी आपके लिए शुभ रहेगा राहु देव के लिए। अब तीसरी घटना, घटना की चर्चा कर रहा हूं। तीसरी घटना मकर राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति देव दे रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति 30 अप्रैल तक मेष राशि चतुर्थ भाव में संचरण करेंगे और चतुर्थ भाव बहुत अमृत है साथियों, ध्यान रखना। यहां बृहस्पति देव ऊंच के होते हैं। चतुर्थ भाव के जो कर्क राशि उसके स्वामी चंद्रदेव है। बृहस्पति देव और चंद्र, जब चंद्रदेव सा हंस नामक योग अपने आप में अद्भुत है। चतुर्थ भाव में बृहस्पति देव का विराजमान, चतुर्थ भाव में विराजमान पंचम दशि अष्टम भाव, सप्तम दशि दसम भाव, नवम दशि से बारहवें भाव को देखेंगे। अपने से पांचवी दृष्टि और अपने से नवी दृष्टि अद्भुत लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। यह संकेत दे रही है आर्थिक पक्ष को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर कुछ न कुछ अच्छा होगा। लेकिन परिवार के मामले को लेकर थोड़ा सा ये संकेत है कि परिवार को साथ लेकर चले तो व्यवसाय और कामकाज में अच्छे योग बनेंगे। हाँ, माता के स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानी है तो उससे भी मुक्ति मिलेगी। माता के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, रुका हुआ धन मिलेगा। अनएक्सपेक्टेड बोलते हैं ना किसी को, जिस जिसमें आपका कोई हक भी नहीं था, ना आपको पता था कि मिलेगा, ऐसा कुछ धन मिले, प्रॉपर्टी मिलने का संकेत भी नजर आ रहा है। एक मई से इकतीस दिसंबर बृहस्पति वृषभ राशि पंचम भाव में संचरण करेंगे। पंचम दशि भाग्य स्थान, सप्तम दशि लाभ स्थान, नवम दशि लगन स्थान, यानी भाग्य और लगन पर दृष्टि अद्भुत है। आप प्रॉपर्टी सेल परचेज का काम करते हैं, आपका कंस्ट्रक्शन का काम है, आपका कोयला का खदान है, खनन का काम है, पत्थर का काम है, पेट्रोलियम का काम है, मैन्युफैक्चर का काम है, कोई प्रॉपर्टी का काम है, अच्छा लाभ देगा। और बृहस्पतिदेव ये भी संकेत दे रहे हैं कि युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन की जो संपूर्ण परेशानी थी उससे छुटकारा मिलेगा और प्रशासनिक क्षमताओं में वृद्धि होगी। राजनीतिक मित्रों के प्रबल सपोर्ट से आर्थिक सफलता के साथ मान सम्मान में वृद्धि होगी। भाग्य बहुत मजबूत। इस समय आपका, आपके घर के बुजुर्ग सदस्य, जो वयोवृद्ध सदस्य आपको सपोर्ट करेंगे और उनके सहयोग से आध्यात्मिक और कारोबार के क्षेत्र में अच्छा तालमेल बनेगा। सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा। सामाजिक क्षेत्र में आपका मान सम्मान, यश और कीर्ति वृद्धि होगी। मार्केटिंग, बैंकिंग, मैनेजमेंट के क्षेत्र में उत्तम अवसर का संकेत है। यदि आप विदेशों में रह रहे हैं तो कारोबार के क्षेत्र में अच्छी सफलता और धर्म कर्म में रुचि भी बढ़ेगी। ये संकेत आपको बृहस्पति देव। क्या करें, नियम बना दीजिए हर रोज या कम से कम गुरुवार के दिन 108 पीले पुष्प भगवान श्री नारायण के चरणों में अर्पित करें। गुरुवार के दिन भगवान श्री नारायण का केसर और गंगा जल से अभिषेक करिए, शुद्ध जल से स्नान करें, पीली पोशाक पहनाइए, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए। विष्णु सहस्त्र नामावली का पाठ करना बड़ा अद्भुत रहेगा। ये हर गुरुवार को करिएगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमन। अब मैं बात करूंगा आपकी चौथी घटना। चौथी घटना आपको केतुदेव दे रहे हैं। केतुदेव वर्ष भर, वर्ष भर आपके भाग्य स्थान में कन्या राशि में संचरण करेंगे। धर्म में रुचि बढ़ेगी, विविध सदस्यों के लिए आपकी आस्था और सम्मान बढ़ेगा, संत सानिध्य का शुभ अवसर मिलेगा और साधना की ओर मन अग्रसर होगा। बस एक बात का ध्यान रखना, कान के कच्चे नहीं रहना, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं, घर का भेद लोगों को नहीं बताना। आध्यात्मिक धार्मिक यात्राओं का प्रबल योग है और एकांत साधना की ओर मन अग्रसर होकर इसका अवसर आप लाभ उठा देना। क्या करें, एकाक्षरी मंत्र ओम के केतुवाई नमः, ओम के केतुवे नमः, इस मंत्र का जाप करें और काले तिल चींटियों को डालिए और कंबल गरीबों में बांटना उत्तम उपाय रहेगा। ये केतु के अद्भुत उपाय। अब मैं पांचवी घटना की बात, पांचवी घटना आपको शुक्रदेव दे रहे हैं और शुक्रदेव सबसे नैसर्गिक शुभ ग्रह है। बृहस्पति के बाद शुक्रदेव ही सबसे नैसर्गिक शुभ ग्रह है। और वो ये क्या जरूर है कि भाई जो मेरी अवस्था है इस समय आपके जन्म कुंडली में, आपके गोचर में, उस हिसाब से यदि आपने मन पर काबू नहीं रखा, मन पर कंट्रोल नहीं रखा, तो आप अपने रिश्ते खराब कर देंगे। आर्थिक पक्ष को लेकर मैं आपके पक्ष में हूं, कहीं ना कहीं से मैं आपको धन दिलाऊंगा, सुख समृद्धि बढ़ाऊंगा, लेकिन आप अपने मन पर कंट्रोल रखिए। मन की ऊपर आपकी बागडोर रहनी चाहिए। मन को समझाइए कि किसके साथ बैठना और किसके साथ नहीं बैठना है, क्योंकि शुक्रदेव कह रहे कुछ ऐसे लोग हैं जो खाली स्वार्थ के साथ आपके साथ हैं, लेकिन जब आपको जरूरत पड़ेगी तो आपको अकेला छोड़ देंगे। ऐसी अवस्था में ऐसे लोगों को सावधान रहे और अपने मन पर काबू रखें, अन्यथा ऐसे लोगों की वजह से आपके निजी रिश्ते खराब हो जाएंगे। जो आपके साथ खड़े लोग हैं वो आपसे हट जाएंगे। युवाओं के लिए शुक्रदेव वर्ष भर कैरियर और कारोबार और एजुकेशन में उत्तम अवसर देंगे। कैरियर और एजुकेशन की रुकावटों से पीछा छूटेगा। जॉब को लेकर चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, अच्छे अवसर नजर आ रहे हैं। लेकिन पारिवारिक और निजी रिश्तों में गलतफहमियां ना हो, इस पर आपको काम करना हो। क्या करें? अपने घर में तुलसी का पौधा लगाएं। आप हर रोज या कम से कम हफ्ते में एक बार मां भगवती की श्री चरणों में सफेद सुगंधित पुष्प अर्पित करिए। शुक्रवार दिन दूध, मिश्री और चावल का दान देना अति उत्तम रहेगा। ये करके देखिएगा, आपके लिए बड़ा बड़ा लाभदायक उपाय है। नमन और बात करते हैं छठी घटना। छठी घटना आपको मंगलदेव दे रहे हैं। 5 फरवरी से 15 बाद मंगलदेव लगन में संचरण करेंगे। आपके उत्साह और उमंग में वृद्धि होगी, आत्मबल मजबूत होगा। प्रशासनिक क्षेत्र, फौज का क्षेत्र, पुलिस में यदि आप कार्यरत है तो ये समय आपके लिए सफलता से भरा रहेगा। उच्च के मंगलदेव कारोबार में सफलता के साथ विशेष घटना का संकेत दे रहे हैं कि जमीन या प्रॉपर्टी या सेल परचेज के मामले में विशेष आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता का संकेत। कोई ऐसा जमीनी सौदा होगा जो आपके दारिद्र्य को दूर कर दे। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, इस समय आपकी ऊर्जा बहुत अधिक हुई, बिना वजह का अग्रेशन और एटीट्यूड बने बनाए काम बिगाड़ दे सकता है। गुस्सा नहीं, छोटी बात, छोटी छोटी बातों पर आपको क्रोध नहीं करना, ये आपका स्वभाव नहीं है। ना बना रहे। क्या उपाय करें? गरीब व्यक्ति को गुड़ और चने की दाल दान करिए। मंगलवार को नीम के जड़ में जल अर्पित करिएगा। करके देखिए कुछ दिन परेशानी और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। न बना। तो मित्रों साथियों, मकर राशि वालों, 2024 में कुछ घटनाएं थी और क्या आपको उपाय करना है ये जानकारी मैंने दी। संपूर्ण जानकारी नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन था। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शक, न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई गलती होगी, मेरे से कोई भूल होगी तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है, धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।